ये जो बक्रे अभी हम लोग ने बाहर निका ले इसमें कुछ सोजद है और कुछ सीरोई बक्रे है जो की अश्रफ भाई के परसनल बक्रे जो देने ठीक है यह सब बक्रों को अभी हम लोग ले जा रहें आमके बगीचे के अंदर और आप लोगो को वहीं पर शूट करके अंकाले है और यह सब आम के बगीच यह पूरा आम का बगीच है जिसमें आम जो है लुट चुके है आम दावत में आम पूरे लुट गए तो हम लोग बात करेंगे बख्रों के बारे में तो अश्रब भाई यह टोटल कितने बख्रे है यह टोटल ग्यारा है अलिमस्लाम और अपने पास सिरोई किते हैं इसमें चार है और और बाकी सब सूजद के उसको मार देगा हूँ दबागे आपक ले कंडिये में गहां से भूरा कलरे होगा ना ओजो है वह यह ना कि माश्ड़ा भकरा भी बहुत अच्छा है माश्राला माशाल्ला माशाल्ला कुझ इन ए दो नों की यह दोनों जाद है ना माश्यालला माश्याल्ला तो यह सब किते दात पर आश्रब भाई चार दा दाथ वालकि सब्साइर और दो दाथ जशे दाथ और दो दाथ चे दाथ का एक को इस बड़ा गफ्र होला जो तक कहीं घड़ा है बाकी सब्सक्राइब यह चार दाथ चार और थो और इनके वेट क्या होंगे अंदाजन के वेट 55 किलो से 65 किलो तटके है और इसमें बगरा जो यह बढ़ा वाला है वह 8483 के जीगा 8483 होगा यह हाँ यह माश्याल्ला किया था इसके बाल भी खटवा दिया हूँ सब के खूर भी कड़ गया है माश्याल्ला मुंबई क्लाइमिट में सेट है हम लोग एक मुटा मुटा आपको इसाब बता देंगे वीट का अब यह अपने आगे तया मारा गया उसको आदिया गया जब से फार्म खुला है ना उसके एक मैने पहले से अपने साइन में थे यह अच्छा पहले अपना सेट आप जो था वह साइन में था ना इसको लाए गया इन सब बक्रों को ना अच्छा अब इस तरव आएंगे थोड़ा बाज बाज अच्छा बहुत मस्त है बहुत एग्रेसिव है अंडूल में अच्छा सब अंडूल है यह वह पागल फिरोई है यह फिरोई मैं इत्दा एग्रेसिव नहीं देखा कभी है एक है आरके बाई के पास तो एसा लग रहा है इसको पकड़के खड़ा हुना भाई यह उससे भी यह वह बाई दो सीदा लड़ना चालो नाइन इसको मत छोड़ो मावल खराब कर देगा यह बाला ना यह भी टक्कर पेचा टक्कर मार रहा था माशाओल्ला चौड़े है चालो यह भी हाड़ यह बहुत प्यारा बच्छा एंट यह पकरा जो है इसकी फिटिंग बहुत जाड गिराने के चक्करम है पूरा माशाला बहुत बढ़िया अच्छा अभी अश्रब भाई हम लोग बात करेंगे इनके रेट की क्या रेट कोट कर रहे हैं इसका है न, जो जितने भी सोजद के हैं बड़े वाले मुंड़े को छोड़ के जो सत्तर किलो पा रहे हैं यो एक टीफ मुटा का है उप फियू जो बाकी के जितने भी हैं इस वह दूप दूप चार सूर्य खिलो है 400 रुपए किलो है 400 रुपए किलो है और अपने जो सीरोई के है वो 370 में देदेगा 370 और सीरोई के सब बखरे मेरे खाल से 60 पार ही है ना 60 के उपर की है कोई भी 60 के नीचे नहीं होगा माशाला सीरोई जो है 360 रुपए का रेट है और 370 रुपए का रेट है और सोज़त जो है 400 रुपए बड़ा वाला वो साड़े 400 रुपए रांस्पोटेशन अपना रेगा सामने लेगा उसका रेगा बहुत बढ़िया यह अपना परसनल लॉट है यह किसी कस्टमर का नहीं है यह अपने घर के पले हुए तैयार बच्चे है सब कुछ हो चुका है पहले क्योंकि इनका सेटप जो था धारावी में था उन्होंने वहां से शिफ्ट किया तो यह बखरे जो है इनके घर के तैयार किये वह बखरे और माश्याल्ला सब यहां पर वैक्सिनेटेड है मुंबई क्लाइमेट में सेट है सारे बखरे आप टो पन किया है बहुत अच्छा रीट ओपन किया माश्याल्ला बकरों का इन्होंने 400 रुपे 370 रुपे अगर कोई पट्टी में बोले में को पूरे के पूरे 11 बच्चे चाहिए सब गिंदा लेंगे माश्याल्ला अगर किसी को पट्टी में चाहिए तो 11 के 11 बकरे 390 रुपे में हो जाएगा पट्टी का इसा पर केजी ठीक है अपने पास यहां वेंग मशीन है ठीक है तो जिसकी को इंटरस्ट हो नंबर में अश्रब भाई का अभी फर्स टाइम अश् इस पे डिस्क्रिप्शन में भी रखने अब भुषण आपको बहुत आ है ना आपको माश्याला है क्यों कि वह पलाई पर आही रहे हैं नहीं तो इस बार इस बार इस बार अश्रब भाई के बखरो का वीडियो है प्रस्रब बाइब आपको स्क्रीन के ओपर मिलेगा ठीक ह तो आप डिरेक्ली इन से कॉंटेक्ट कर लें नंबर में स्कीन के ओपर दे दूँगा ग्यारा बक्रे है और मैंने अल्मोस कोशिश किया हूँ उसको भी ले लेंगे यह बक्रे सारे एग्रिसिव है एक दुसरे को मार रहे है ज्यादा तर तो मैं सोच रहा हूँ कि वह कैमरे म हो जाए मारने तोड़ने वाला हाच्सा कोई मस्ती कर जाए तो गैस वीडियो को हम लोग क्लोस करेंगे वरना यहां माहूल खराब हो जाएगा तो मिलते हैं आप से अगले व्लॉग भी जब तक लिए गुड़ बाई टेक केर अल्ला आपिस